हेलो बच्चों, चलिए इस Lecture में हम लोग modernhistory का जितने भी रेगुलेटिंग एक्ट है जो कि 1773 से लेके 1935, उसके बाद इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947 तक का हम लोग देखेंगे, ठीक है। अब समझो मेरी बात, इस एक Lecture में आपके जितने भी एक्ट है, रेगुलेटिंग एक्ट हो गया, पिट्स इंडिया एक्ट हो गया, government of India act of 1909, 1919, government of, uh, uh, charter act of 1813, 1833, जितने भी चार्टर एक्ट है, जितने भी रेगुलेटिंग एक्ट है, जितने भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, सब एक Lecture के थ्रू हम लोग देखेंगे। बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होने वाला है, इससे बाहर इस टॉपिक में कुछ भी नहीं आने वाला modernhistory में, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला हम लोग देखेंगे 1773 एक्ट में क्या बोला गया। ये पहला स्टेप था, it's the first step of British parliament to control and regulate the affair of eastindiacompany India. उनको कंट्रोल करना eastindiacompany को और रेगुलेट भी करना। ये क्यों आई? देखो ऐसा हो रहा था ना कि जो eastindiacompany जो था ना वो उसका मोनोपोली बढ़ रहा था, तो ब्रिटिश को कहीं ना कहीं लग रहा था कि मेरे हाथ से इंडिया का जो टेरिटरी ना चला जाए, इसलिए ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ये पहला स्टेप लिया। लेकिन ये अनसक्सेसफुल स्टेप था, ठीक है, अनसक्सेसफुल स्टेप था ये, ये ध्यान पे रखना है आपको। ये पहला स्टेप जरूर था बच्चों, लेकिन पहला अनसक्सेसफुल स्टेप, स्टेप था, ठीक है। अब जो गवर्नर ऑफ बंगाल कहलाते थे ना, उनको अब बोला जाएगा गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। जो पहले गवर्नर ऑफ बंगाल थे वो अब कहलाएंगे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। और क्वेश्चन पूछा जाएगा किस एक्ट के थ्रू गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बोल दिया गया और बना दिया गया, तो रेगुलेटरी एक्ट ऑफ 73, ठीक है, 1773। फर्स्ट जो गवर्नर जनरल थे ऑफ बंगाल वो थे वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है, ये आप ध्यान पे रखोगे। जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल था गवर्नर जनरल का, उनमें 4 मेंबर को रखा गया, स्टैब्लिश किया गया, 4 मेंबर उनको असिस्ट करने के लिए रखा गया और कोई भी सेपरेट लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं रखा गया, ठीक है। लेजिस्लेटिव काउंसिल आप जानते हो, ठीक है, जैसे लेजिस्लेटिव असेंबली, लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। Subordinated of governor, subordinated the governor, देखो जो गवर्नर ऑफ बॉम्बे थे ना और मद्रास जो थे, गवर् जो देखो गवर्नर ऑफ बंगाल are not called governor general of Bengal, लेकिन जो गवर्नर ऑफ बॉम्बे थे और मद्रास थे वो किनको सबऑर्डिनेट करेंगे, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को, ठीक है। चलो सुप्रीम कोर्ट एस्टैब्लिश किया गया कहाँ पे, फोर्ट विलियम कलकत्ता में, और उसको एपेक्स कोर्ट बना गया, बना दिया गया इंडिया के अंदर 1774 में, ठीक है। Prohibited servant, servants of the company from engaging any private trade और accepting bribes from the natives. अब जितने भी सर्वेंट थे eastindiacompany के, मतलब सर्वेंट मतलब जो भी उनके अंदर गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, जॉब करने वाले थे, वो किसी भी प्राइवेट ट्रेड से कोई इंगेजमेंट नहीं करेंगे, कोई, अ, कोई घूस नहीं लेंगे, कोई ब्राइब्स नहीं लेंगे, ठीक है, ये प्रोहिबिटेड कर दिया गया। अब जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर थे, जो गवर्निंग बॉडी थे कंपनी के, should report its revenue report, should its revenue report जो पेश करेंगे उसमें रेवेन्यू भी आप बताएंगे। अब देखो उससे ज्यादा इंपॉर्टेंस है आउटकम्स क्या निकला इस रेगुलेटिंग एक्ट का, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस आ भी चुके हैं और आएंगे भी। तो रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 क्या करना चाह रहा है, सेंट्रलाइज करना चाह रहा है पावर को। क्या डिसेंट्रलाइज करना चाह रहा है, पावर को बांटना चाह रहा है? नहीं, पावर को सेंट्रलाइज करना चाह रहा है, एक जगह पावर को रखना चाह रहा है, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को ज्यादा पावर देना चाह रहा है, ठीक है।
उसके बाद क्या किया गया, सिस्टम ऑफ जुडिशरी स्टैब्लिश किया गया। देखो कलकत्ता में कोर्ट स्टार्ट किया, स्टैब्लिश किया गया, सुप्रीम कोर्ट किया गया। एंटी करप्शन मेजर भी लिया गया। अब बोलोगे एंटी करप्शन, ऑब्वियस सी बात है, यहाँ सर्वेंट को बोला गया ना, जितने भी पब्लिक सर्वेंट को बोला गया है कि आप क्या नहीं कर सकते हो, ब्राइब नहीं ले सकते हो, एंटी करप्शन मेजर हो गया। First time British government took initiative to regulate affair of, ये पहला टाइम था कि eastindiacompany के अफेयर को रेगुलेट किया ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, ठीक है, या ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। और अपील टू सुप्रीम कोर्ट, अगर सुप्रीम कोर्ट का अपील आपको करना है, अगर आप खुश नहीं हो सुप्रीम कोर्ट के स्टेटमेंट से या जजमेंट से, तो आप प्राइवी काउंसिल जो थे, privy council situated in London, वहां पे जाके आप अपील करो। चलिए अब हम लोग देखते हैं Pitt's India act of 1784। 1773 के बाद दूसरा जो एक्ट आया वो आया पिट्स इंडिया। अब देखो पहले बार अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने रेगुलेटिंग रहा है तो जरूरी तो नहीं है eastindiacompany इस चीज़ को मान लें, क्योंकि eastindiacompany was a private company, ठीक है। जैसे अगर आप फ्रेंच का eastindiacompany देखोगे तो गवर्नमेंट ऑन कंपनी थी, ये प्राइवेट ऑन कंपनी थी। तो ये सक्सेसफुल अटेम्प्ट रहा, ये सक्सेसफुल, अ, अटेम्प्ट रहा ब्रिटिश पार्लियामेंट का रेगुलेट करने का। अब समझो इसमें क्या बोला गया, इसमें डिस्टिंग्विश किया गया between commercial and political function. Commercial function किसको दे दिया गया, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को, और पॉलिटिकल फंक्शन किसको दे दिया गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल को। ये ध्यान पे रखना है कि इसमें डिस्टिंग्विश किया गया, डबल गवर्नमेंट की बात हुई, कॉमर्शियल जो फंक्शन था वो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को दे दिया गया और पॉलिटिकल फंक्शन जो दिया गया वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल को। इतना कॉम्प्रिहेंसिव आपको कहीं नहीं मिलने वाला, आप यूट्यूब छान लो, ठीक है। Indian affairs under the direct control of the British government, मतलब जो इंडियन अफेयर्स थे वो डायरेक्ट कंट्रोल में आ गए ब्रिटिश गवर्नमेंट के, ठीक है। Companies territories in India were called the British possession in India. तो किस एक्ट के थ्रू, किस रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू या किस गवर्नमेंट, अ, ब्रिटिश एक्ट के थ्रू कंपनीज टेरिटरी जो इंडिया में था वो ब्रिटिश पोजीशन इन इंडिया कहलाने लगा, तो पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 बच्चों, ठीक है। गवर्नर्स काउंसिल जो था वो स्टैब्लिश किया गया मद्रास और बॉम्बे में। अब पहले क्या बोला था 70, अब देखो यहाँ कंफ्यूजन होगा, 1773 एक्ट क्या बोलता है कि गवर्नर ऑफ मद्रास और गवर्नर ऑफ बॉम्बे वो किसको सबऑर्डिनेट करेंगे, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को। मैं जो कह रहा हूं भी लिखते चलो, ठीक है। तो गवर्नर ऑफ गवर्नर काउंसिल जो है वो कहाँ पे एस्टैब्लिश किया गया, अब गवर्नर के काउंसिल एस्टैब्लिश कर दिया गया मद्रास और बॉम्बे में, ठीक है। अब इसका आउटकम्स देखोगे तो क्या होगा, इसका आउटकम्स यहाँ पे डबल गवर्नमेंट की बात हुई, बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ठीक है, बोर्ड ऑफ कंट्रोल का एस्टैब्लिशमेंट हुआ, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर का एस्टैब्लिश हुआ, ठीक है। Stricter control over affairs of company, company का जो अफेयर्स था उस पर स्ट्रिक्ट कंट्रोल कर लिया गया, किसके द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। अब हम लोग देखते हैं कि चार्टर एक्ट क्या बोलता था। अब रेगुलेटिंग एक्ट हमने देख लिया, अब चार्टर एक्ट ऑफ 1813 देखते हैं। देखो 1830, 1833 एंड 1853, हर एक 20 इयर्स में चार्टर एक्ट आया, उसको एक साथ देखते हैं, ठीक है। देखो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल नौ बिकेम, सॉरी सॉरी पहले थर्टीन, 1813 देखते हैं। तो companies monopoly over Indian trade terminated. जो कंपनीज का मोनोपोली था कि हमको कॉटन को एक्सपोर्ट करना है, किसको इंपोर्ट करना है, किसका क्या कॉस्ट होगा, तो उनका जो मोनोपोली था कंपनी का, कंपनी कौन, eastindiacompany, उसको जो ओवर द इंडियन ट्रेड को टर्मिनेट कर दिया गया। कौन टर्मिनेट किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ठीक है। Trade with India open to all British subject, ये सबके लिए ओपन कर दिया गया ब्रिटिश सब्जेक्ट के हिसाब से, ठीक है। अब देखो चार्टर एक्ट ऑफ 1833 क्या बोलता है, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो था वो बन, बन गए गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो आप मुझे बताओ गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन से एक्ट के थ्रू बना? रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 से बना। और अब वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल क्या कहलाएंगे? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। अगर आप देखोगे तो पावर को और सेंट्रलाइज कर लिया गया। सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर कहाँ स्टार्ट किया गया? 1773 में स्टार्ट किया गया और यहाँ पहुंचते पहुंचते ये फाइनल स्टेप हुआ टुवर्ड्स सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, ठीक है। अब देखो जो first governor general of India थे वो कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक, ये आप ध्यान पे रखोगे, ठीक है। चलो beginning of central legislature for India, एक बिगिनिंग किया गया कि इंडिया में एक सेंट्रल लेजिस्लेचर का एस्टैब्लिश किया जाए। As the act also took away the legislative power of Bombay and Madras provinces. अब देखो सबके पास प्रोविंसेस के पास अपना लेजिस्लेटिव पावर था, लेकिन अब क्या किया गया है, किया जा रहा है कि लेजिस्लेचर पावर जो है वो सेंट्रलाइज किया जा रहा है, ताकि जो प्रोविंसेस है उनके पास लेजिस्लेचर पावर ना हो, एक सेंट्रल लेजिस्लेचर पावर हो, ताकि कंट्रोल अच्छे से किया जाए। पैन इंडिया का बातें हो रहा है यहाँ पे, आप ध्यान से देखो पैन इंडिया का बातें इसलिए हो रहा है क्योंकि जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहलाने लगे बच्चों, ठीक है। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट चीज। नेक्स्ट है act ended the activities of the EIC, EIC मतलब eastindiacompany, कॉमर्शियल बॉडी। अब उनका जो एक्टिविटी था कॉमर्शियल बॉडी के, वो कॉमर्शियल बॉडी थे, यहाँ पे बिजनेस करने इंडिया में आए थे, उनको प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया गया। मतलब आप एडमिनिस्ट्रेटिव करो, आप, आप कुछ भी, आप you are no more, uh, in the function of the commercial body, ठीक है। अब चलो आउटकम्स क्या आया इसका, कि आउटकम्स मतलब रिजल्ट क्या है। ये पहला स्टेप था was made for system of open competition for civil service examination, जिसका आप प्रिपरेशन करो। ये पहला अटेम्प्ट था, ये सक्सेसफुल अटेम्प्ट नहीं था, ये ध्यान रखना, यहाँ फंसाएगा एग्जामिनर आपको। ये पहला अटेम्प्ट था, ये made for system for open competition, उन्होंने बातें की थी, ऐसा नहीं था उन्होंने लागू कर दिया गया, ठीक है। वो पहला स्टेप था उनका, पहला अटेम्प्ट था, ठीक है। Governor general was given power to legislate for pan India. देखो मैंने बताया था ना पैन इंडिया का बात है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाने के पीछे कारण क्या था कि गवर्नर जनरल को पैन इंडिया का पावर, लेजिस्लेटिव पावर दे दिया जाए, यही मेन मोटिव था। अब देखो, अब हम लोग बात करेंगे चार्टर एक्ट ऑफ 1853, जो लेजिस्लेटिव, सॉरी, जो लेजिस्लेटिव आपका, जो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शंस था गवर्नर जनरल का, उसको सेपरेट कर दिया गया, ठीक है। It introduce a system of open competition as the basis for recruitment of civil servant of the company, मतलब Indian civil service open for all. ये 1853 में बात किया गया। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, इसके आउटकम्स को पढ़ो, ये foundation of parliamentary system India की बातें करें, क्योंकि पिछले आप देखोगे 1833 का जो एक्ट देखोगे, चार्टर एक्ट देखोगे, तो वहाँ पे किसकी बातें किया जा रहा था? वहाँ सेंट्रलाइज लेजिस्लेटिव की बातें किया जा रहा था। जब सेंट्रलाइज लेजिस्लेटिव की बातें किया जाएगा, इसका मतलब पार्लियामेंट्री सिस्टम लाने की बात की जा रही है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर बन सकता है कि किस एक्ट के through foundation of parliamentary system India की एस्टैब्लिशमेंट की बात कही गई है, तो वो हुआ है 1853 चार्टर एक्ट। और ये merit based selection in civil services exam की भी बातें करता है ये एक्ट, जो आपने इस लाइन के थ्रू पढ़ा है। इससे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर कुछ एड ऑन होता है तो मैं अलग Lecture लेके आऊँगा, क्योंकि एड ऑन तो कुछ होगा नहीं। अगर मुझे कुछ दिखेगा कि जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया और भी डेप्थ जाके, तो उसको मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के थ्रू आपको जरूर कंप्लीट कराऊंगा। लेकिन आप इतना कॉम्प्रिहेंसिव में पढ़ रहे हो और इसका एक नोट्स बना रहे हो जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, तो आपको अगर कहीं पॉइंट्स मिलता है तो आप इसी में ऐड ऑन करोगे तो एक और भी कॉम्प्रिहेंसिव बनेगा बच्चों। अब देखो 1857 में वॉर हुआ। जब 1857 में वॉर हुआ तो ब्रिटिश को एक धक्का लगा कि हो सकता है कि इंडिया से हमको, अ, रिमूव कर दिया जाए, इंडिया, इंडियंस मिलकर हमें रिमूव कर दिया जाए। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थे ना, उनको टेंशन हो गया। तो उन्होंने क्या करा कि government of India act of 1858 लाया। क्यों लाया? उसके पीछे कारण ये था कि वो डरे हुए थे कि eastindiacompany जो रूल कर रही है, उनका जो तरीका है लोगों को मारना, अपने हिसाब से मोनोपोली करना, टैक्स रेट, अ, 50 टू 60% कर देना, उससे वहाँ के लोग अगर एक हो गए, यूनाइट हो गए, तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए रूल ऑफ कंपनी जो था वो रिप्लेस कर दिया गया rule of crown. Rule of crown थे जो ब्रिटिश के क्राउन थे, उनके वो अब रूल करेंगे, rule of company no more. ठीक है, जो गवर्नर जनरल थे अब वाइसराय कहलाएंगे, मतलब GOVERNORGENERALOFINDIA जो थे वो वाइसराय ऑफ इंडिया कहलाएंगे। मतलब governor general of India now called viceroy of India. और फर्स्ट वाइसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे। और जो भी आप देखोगे पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के थ्रू बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बनाया गया, ठीक है, कॉमर्शियल और, अ, पॉलिटिकल फंक्शन के लिए, इनको इन्होंने एबोलिश कर दिया, खत्म कर दिया। ठीक है, उसके बाद क्या किया गया, पावर ऑफ ब्रिटिश क्राउन, जो ब्रिटिश क्राउन पावर का जो पावर था वो इंडिया में कौन एक्सरसाइज करेगा, वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट इंडिया में एक्सरसाइज करेंगे। मतलब ब्रिटिश ऑफ क्राउन कहाँ बैठे हुए हैं, कहाँ बैठेंगे ब्रिटिश ऑफ ब्रिटिश और क्राउन कहाँ बैठेंगे, ब्रिटिश में बैठेंगे। तो उनके, उनके बिहाफ पे जो इंडिया में जो पावर एक्सरसाइज करेगा वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एक्सरसाइज करेगा बच्चों। और उनको एक कंप्लीट अथॉरिटी दे दिया गया। इनको असिस्ट कौन करेगा, इनको असिस्ट करेगा काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसमें 15 मेंबर थे। एक एक पॉइंट आपको याद रखना है, एक दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। ठीक है, इनको कंट्रोल ओवर इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन दे दिया गया through the viceroy as his agent. मतलब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का एजेंट कौन होगा, वाइसराय। इसका मतलब ये है कि पहले जो GOVERNORGENERALOFINDIA को पैन इंडिया का पावर दिया जा रहा था, अब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को पूरा पावर दे दिया जाएगा। ध्यान रखो कि गवर्नर जनरल जो थे कहीं ना कहीं eastindiacompany के साथ फेवर में काम कर रहे थे, इसलिए उनको असिस्टेंट में डाल दिया गया सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के अंदर। ठीक है, अब देखोगे आउटकम्स क्या क्या है इसके थ्रू, तो ये एक्ट को good government of India act बोला जाता है, ये याद रखोगे। ठीक है, eastindiacompany को एबोलिश कर दिया गया। ठीक है, Office of viceroy complete abolish नहीं किया गया, एबोलिश कर दिया गया, ठीक है, ये ध्यान रखना। ऑफिस ऑफ वायसराय जो था वो डायरेक्ट क्राउन रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा, जो वायसराय का ऑफिस था उसमें जो डायरेक्ट क्राउन का रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा, ठीक है। ऑफिस ऑफ सेक्रेटरी जो था, who was the member of the British cabinet, British cabinet के मेंबर होंगे ऑफिस ऑफ सेक्रेटरी में, ठीक है। Now British colony was under the direct hold of crown, जो जितने भी ब्रिटिश कॉलोनी थे वो किसके अंदर में आ जाएंगे, डायरेक्ट क्राउन के अंदर आ जाएंगे, ब्रिटिश क्राउन के अंदर आ जाएंगे, ठीक है बच्चों। चलो पहले हम लोग क्या देख रहे थे कि ब्रिटिश सेंट्रलाइज करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जैसे ही 1857 का वॉर हुआ तो ब्रिटिश को ये रियलाइज हुआ कि इंडियंस के हाथ में अगर हम पावर नहीं दिए तो हमारा जो यहाँ पे कब्जा है और हमारा जो यहाँ पे पोजीशन है वो बिल्कुल ही, अ, ख़त्म हो जाएगा। इसलिए उन्होंने डिसेंट्रलाइज करने की कोशिश की और इस एक्ट में हम लोग देखेंगे ये है इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861, ठीक है। It introduce the first time Indian representation in the institute like viceroy executive. तो वायसराय एग्जीक्यूटिव में इन्होंने क्या करा, वायसराय एग्जीक्यूटिव ने क्या किया, फर्स्ट टाइम इंडियन रिप्रेजेंटेशन को लाना स्टार्ट करा। तो क्या किया गया कि it introduce the first time Indian representation in institute like viceroy executive. तो वायसराय एग्जीक्यूटिव में इंडियंस को इंट्रोड्यूस किया गया, इंडियंस को ऐड किया गया और लेजिस्लेटिव काउंसिल में नॉन ऑफिशियल इंडियन को ऐड किया गया, ती-, three Indian intern in legislative council. ये हम बात करेंगे। तो यहाँ से आपने क्या सोचा, क्या देखा आपने कि वायसराय के ऑफिस में भी और लेजिस्लेटिव काउंसिल में, लेजिस्लेटिव काउंसिल में कौन, नॉन ऑफिशियल, ऑफिशियल मेंबर नहीं, नॉन ऑफिशियल को ऐड करना स्टार्ट किया। ये तीन इंडियंस कौन थे, अभी आगे हम लोग बात करेंगे। Legislative council were establish in centre and province. आप देख लो डिसेंट्रलाइज का बात हो रहा है, मैंने बोला था क्योंकि पहले बात हो रहा था सीधा सीधा सेंट्रल लेजिस्लेटिव का बात हो रहा था, जो प्रोविंसेस के लेजिस्लेटिव को उसको छीन लिया गया था, आप देखे होंगे पहले अभी मैंने पढ़ाया है, जो मद्रास और बॉम्बे के लेजिस्लेटिव काउंसिल तो उसको डिनाई बंद कर दिया गया, सेंट्रलाइज ऑफ पावर कर दिया गया पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 में आपने देखा होगा। लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया गया, उस पावर को सेंटर में तो था ही, लेकिन प्रोविंसेस में पावर को रिस्टोर करने की बातें कही जा रही है यहाँ पे, ठीक है। Viceroy executive council should have some Indians, बोल दिया गया कि वायसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में इंडियंस होने ही चाहिए और नॉन ऑफिशियल मेंबर कहाँ होना चाहिए, लेजिस्लेटिव बिजनेस, जो हमने ऊपर देखा था। Initiate the process of decentralisation, जो बच्चों अभी बात मैं कर रहा हूं, जैसे पावर रिस्टोर होने की बातें होगी, प्रोविंसेस को पावर दे, पावर, पावर देने की बातें होगी, इसका मतलब क्या है, process of, process of decentralisation start हो गया कि ब्रिटिशर को अप-, अपनी औकात पता चल गई थी 1861 एक्ट के through. Restoring the legislative power of the Bombay and the Madras provinces, ये जो पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 में छीन लिया गया था, अभी देने की बातें कही जा रही है। इसका आउटकम्स क्या आया, 1861 एक्ट का आउटकम क्या आया, Indian were included in viceroy council. सबसे पहला बात, राजा ऑफ बनारस, पटियाला और दिनकर राव को जो थे फर्स्ट इंडियन थे जो नॉमिनेट किए गए वायसराय के द्वारा, ठीक है। Power of legislative was restore to Banaras, sorry Madras and Bombay. Madras और बा-, बॉम्बे का जो लेजिस्लेटिव पावर था उसको रिस्टोर करने की बातें कही गई है। वायसराय अब ऑर्डिनेंस इशू कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपसे पूछा जाएगा कि ऑर्डिनेंस पावर कहाँ से लिया गया तो आप बोलोगे 1861 से लिया गया, क्योंकि अभी भी गवर्नर और प्रेसिडेंट जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता तो ऑर्डिनेंस पावर होता है, मतलब टेम्परेरी एक्ट पास कर सकते हैं, टेम्परेरी बिल पास कर सकते हैं। इंक्लूजन ऑफ इंडियंस, इंडियन को इंक्लूज करने की बातें कही है। प्रोसेस ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन, आप ध्यान रखोगे पहले सेंट्रलाइजेशन की कहाँ बातें कही गई थी एक्ट में, फिर फाइनल स्टेप कब लिया गया सेंट्रलाइजेशन का, और यहाँ पे क्या बातें कर, किया जा रहा है, प्रोसेस स्टार्ट कर दिया। जैसे प्रोसेस स्टार्ट किया गया था सेंट्रलाइजेशन का, यहाँ से एक प्रोसेस स्टार्ट किया गया डिसेंट्रलाइजेशन का बच्चों। पोर्टफोलियो सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया कैनिंग के द्वारा। कैनिंग कौन थे? फर्स्ट वाइसराय थे, ठीक है, ये ध्यान रखोगे। और ये जो पोर्टफोलियो सिस्टम था ये क्या होता है, जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थे ना उनको स्पेसिफिक डिपार्टमेंट का स्पेशल स्टेटस दिया जाता था। इस चीज को लिख लो जो मैंने अभी बोला है, ठीक है, उसको हम लोग पोर्टफोलियो सिस्टम बोलते हैं बच्चों, ठीक है। चलो यहां तक आपको आई होप क्लियर होगा। चलो बच्चों अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1919 क्या था, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो इसको हम मॉर्ले मिंटो भी बोलते हैं, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी बोल सकते हैं। तो एग्जाम में इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 के बदले मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी पूछ सकता है। मॉर्ले कौन थे? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, और वाइसराय कौन थे? मिंटो जो थे वो वाइसराय थे, ठीक है। ये direct election to legislative council की बातें यहाँ पे कही गई है। First attempt at attempt at introducing the representative and the popular element, ये पहला बार डायरेक्ट इलेक्शन की बातें कही गई है। जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल था उसको अब कर दिया गया इंपेरिकल लेजिस्लेटिव काउंसिल नाम रख दिया गया, ठीक है। The member of legislative, central legislative council, जो इंपेरिकल लेजिस्लेटिव काउंसिल अब कहलाता था, पहले 16 मेंबर थे, अब उसको 60 मेंबर कर दिया गया। अब पहला बार ऐसा हुआ कि सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया, किसको? मुस्लिम को सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया है, ठीक है। यहां से स्टार्ट होता है सेपरेट इलेक्टोरेट के बाद, जिसका गांधी जी हमेशा विरोध करते आ रहे हैं, ठीक है। Indian for the first time viceroy executive council जो थे वो इंडिया के वाइसराय फर्स्ट टाइम जो इंडियन जो वाइसराय एजुकेटिव काउंसिल के पार्ट बने थे या मेंबर बने थे वो कौन थे? Satyendra Prasad Sinha as the law member, ठीक है। अब इसका आउटकम्स क्या था वो देखते हैं। Indian were include in the executive council, अभी अभी बातें किया हमने एग्जीक्यूटिव काउंसिल, पहला कौन इंडियन थे? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो थे पहला वाइसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर बने थे। सेपरेट इलेक्टेड फॉर मुस्लिम की बातें कही गई, सिर्फ मुस्लिम को दिया गया, ठीक है। लॉर्ड मिंटो जो थे वो फादर ऑफ कॉम्युनल इलेक्टोरेट उनको बोला गया, क्योंकि कॉम्युनल इलेक्टोरेट इनको फादर इसलिए बोला गया क्योंकि इन्होंने स्टार्ट करा था किस चीज़ का, इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट की बातें कही थी और स्टार्ट भी इन्होंने ही किया था मुस्लिम को सेपरेट इलेक्टोरेट देके बच्चों। अब हम लोग देखते हैं बच्चों इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1990, जिसको मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी बोलते हैं। तो आप जानते हो कि मॉन्टेगू कौन होंगे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होंगे, चेम्सफोर्ड कौन होंगे, कौन होंगे, वाइसराय होंगे। ये बात तो आपको ऊपर से क्लियर होती जा रही होगी, ठीक है। चलो एक्ट ऑल्सो नोन एज, ये हमने कह दिया। जो सेंट्रल सब्जेक्ट था वो डिमार्केटेड मतलब अलग कर दिया गया एंड सेपरेटेड कर दिया गया those of the provincial subject, क्योंकि प्रोविंशियल का पावर देने की बातें हो गई थी। तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट जो था, सब्जेक्ट मतलब किस पे उनका अधिकार है, जैसे एग्रीकल्चर, एजुकेशन, जो भी उनका अधिकार क्षेत्र है उनको अलग कर दिया गया। सिस्टम और डुअल गवर्नमेंट, और जिसको डायआर्की भी बोलते हैं, was introduce in the provisional subject.
डायआर्की जो है वो प्रोविजनल सब्जेक्ट में इंट्रोड्यूस कर दिया गया और under dyarchy system provisional subject जो डिवाइड कर दिया गया ट्रांसफर और रिजर्व सब्जेक्ट में। ध्यान रखना ट्रांसफर और रिजर्व, तो ध्यान रखना ट्रांसफर सब्जेक्ट ऐसा होगा जो इंडियन एक्सरसाइज कर सकते हैं, इसको याद रखो, ठीक है, इस पर क्वेश्चन आ चुके हैं। लेकिन रिजर्व जो सब्जेक्ट है वो ऐसा सब्जेक्ट होगा वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश एक्सरसाइज कर सकते हैं, इससे आप याद रख सकते हो। और ये भी ध्यान पे रखना जो ट्रांसफर और रिजर्व है वो किसके लिए हुआ था, प्रोविजनल सब्जेक्ट के लिए बात हुआ, ना कि सेंट्रल सब्जेक्ट के लिए, ठीक है, प्रोविजनल सब्जेक्ट के लिए बात हुई थी। और किस एक्ट में जोड़ा गया था, इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1919 में बात कही गई थी। अंदर रिजर्व सब्जेक्ट, रिजर्व सब्जेक्ट जो, जो था उसके अंदर गवर्नर नहीं रिस्पॉन्सिबल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए, बात ध्यान रखोगे। और act introduce the first time bicameralism at the centre. Bicameral मतलब टू हाउसेज, जैसे अभी लोकसभा और राज्यसभा है, ऐसे दो हाउसेज की बातें कही गई थी, उसी को हम लोग बाइकैमरलिज्म बोलते हैं। और बच्चों यहाँ पे डायरेक्ट इलेक्शन की बातें कही गई थी, ठीक है। The act also required that the three of the six member, मतलब three of the six member, तीन three of the six member Indian होने चाहिए। किसमें, वायसराय एजुकेटिव काउंसिल में। वायसराय एजुकेटिव काउंसिल के पहला मेंबर कौन बने थे, सत्येंद्र सिन्हा, ठीक है। अभी हमने यहाँ पर आता सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो वो बने थे। और जो भी तीन मेंबर होंगे, तीन मेंबर होंगे इंडियन होंगे छह में से, उसमें से कमांडर इन चीफ इंडियन नहीं हो सकते, ठीक है, इसलिए नहीं हो सकते कि वो तो मेन है ना। अब देखो establishment of public service commission, public service commission की एस्टैब्लिशमेंट यहाँ पे हो गई थी। अब आउटकम देखते हैं, सिस्टम ऑफ डायरेक्ट इलेक्शन, यहाँ पे डायरेक्ट इलेक्शन को एस्टैब्लिश कर दिया गया था। डायरेक्ट मतलब वोट देना, ठीक है, इनडायरेक्ट नहीं हो सकता है। Foundation of parliamentary system India, यहाँ फाउंडेशन की बातें हुई पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ इंडिया का, ये डेमोक्रेसी की बातें कर रही है, ठीक है। और क्या बातें कर रही है, deepen the policy of divide and rule, ये डिवाइड एंड रूल की बातें कर रही है। क्यों डिवाइड एंड रूल की बातें हो रही है, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं ना जो कहीं ना कहीं ना जो सेपरेट इलेक्टेड थे वो लोगों को बढ़ा बढ़ाने का काम कर लिया गया था इसमें, इसलिए ये डिवाइड एंड रूल की बातें कर रही है, क्योंकि ठीक है। उसके बाद सेपरेट इलेक्टेड किस किस को दिया गया था, सिख, क्रिश्चियन और एंग्लो इंडियन और यूरोपियन को दे दिया। इसलिए यहाँ पे पॉलिसी एंड डिवाइड रूल, मतलब ब्रिटिश ऐसा कर रहा है कि हिंदू के हिंदू के बीच में डिवाइड कर रहा है, जो रिलीजियस था उसके बीच में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। जैसे बी आर अंबेडकर बात कर रहे थे दलितों को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाए, तो वो हिंदू के हिंदू के बीच में डिवाइड करने की बातें चल रहा है। इंडिया में जितने भी रिलीजन्स के उसके बीच में डिवाइड की बातें कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया है, ठीक है। सेपरेट इलेक्टोरेट मतलब उनके इतने मेंबर पक्का के पक्का गवर्नमेंट में जाएंगे, ठीक है। जैसे सिख, क्रिश्चियन, एंग्लो इंडियन कौन हुए, जो अंग्रेज है लेकिन इंडियन में बैठ गए, और जैसे यूरोपियन होंगे, इनकी बातें इस एक्ट में कहा गया है। अगर आप देखो कि सेपरेट इलेक्टेड कब स्टार्ट हुआ, सेपरेट इलेक्टेड स्टार्ट कब हुआ, 1909 में मुस्लिम को दे दिया गया, और सेपरेट इलेक्टेड 1919 में इसको बढ़ा के Sikh, Christian, Anglo Indians and European को दे दिया गया। इससे आप याद रख सकते हो, इसलिए यहाँ पे बा-, बात बोला जा रहा है डिवाइड एंड रूल की बातें कही जा रही है, ठीक है। इतना बात र-, याद रखोगे, डायरेक्ट इलेक्शन की भी बातें यहाँ पे कही गई।
अब क्या हुआ कि साइमन कमीशन का एस्टैब्लिशमेंट हुआ या साइमन कमीशन एक कमेटी बनाया गया form the review of 1919 act का रिव्यू करने के लिए। उन्होंने क्या रिकमेंडेशंस दिया कि उन्होंने बोला कि डायआर्की को एबॉलिश कर दो और फ्रेंचाइज को, फ्रेंचाइजी जो सिस्टम है फ्रेंचाइज उसको इनलार्ज कर दो, और उन्हें बर्मा को सेपरेट कर दिया ब्रिटिश इंडिया से। मतलब जो बर्मा आज के डेट में जो म्यांमार है वो इंडिया से सेपरेट साइमन कमीशन ने ही रिकमेंड किया था। और आप आउटकम्स देखोगे साइमन कमीशन का तो इसको हर एक पार्टी ने बाइकआउट किया, क्योंकि साइमन कमीशन में एक भी इंडियंस नहीं थे। यही कारण था कि सारे पार्टी ने इसको बाइकआउट कर दिया था। Lala Lajpat Rai was killed in the lathi charge during the protest. इस प्रोटेस्ट में क्या हुआ था कि लाला लाजपत राय को लाठी लगने के कारण उनकी डेथ हो गई थी, उनकी मृत्यु। अब हम लोग देखते हैं Indian government of India act of 1935, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इस एक्ट से डायरेक्ट हमारे constitution में चीज़ें ली गई है। Act provided the establishment of all India federation consisting of the provinces and princely state, princely state जहां राजा अभी भी थे, as units through the invisaged, uh, envisaged federation never came into being. इनका देखो मतलब क्या था, समझो मेरी बात। हुआ क्या था, जो ब्रिटिश थे ना वो उन्होंने क्या करा, जो प्रिंसली स्टेट था ना उनके साथ रिलेशन अच्छा रखने की कोशिश किया। प्रिंसली स्टेट को बोला कि आप अपना राज चलाओ, ठीक है, हमें, हमें, हमें पैसा देते चलो, आप अपना राज चलाओ। प्रिंसली स्टेट भी जान रहे थे अगर इंडिया कुछ बनता है तो हमारा पावर छीन लिया जाएगा और डेमोक्रेसी बन जाएगा, तो प्रिंसली स्टेट हमेशा सपोर्ट करते रहे ब्रिटिश को, ठीक है। चलो अब हम लोग देखते हैं तीन लिस्ट बनाया गया। Act divided the power between the centre and the units into the items three list. जैसे फेडरल लिस्ट, अभी का जो सेंट्रल लिस्ट है, प्रोविजनल लिस्ट जो स्टेट लिस्ट है, प्रोविजनल मतलब आप स्टेट मान के चलो, फेडरल मतलब मान के चलो सेंटर, <coughs> सेंट्रल गवर्नमेंट, और कंकरेंट लिस्ट ऐसा चीज जो कॉमन हो दोनों के लिए, और जो रेसिडरी पावर का मतलब हो, जो ऐसा चीज जो फेडरल में भी नहीं है, प्रोविजनल में भी और कंकरेंट में भी नहीं है, उनको किसको दे दिया गया, गवर्नर जनरल को दे दिया गया। गवर्नर जनरल जो आप वाइसराय कहलाते हैं उनको दे दिया गया, ठीक है। अब देखो, अब देखो डायआर्की को एबोलिश कर दिया गया प्रोविंसेज में और इंट्रोड्यूस प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। अगर मैं आपसे पूछूं डायआर्की कहाँ आया, प्रोविंशियल में कब आया, किस एक्ट के थ्रू, तो 1919 के थ्रू आया। एबोलिश कौन किया रिकमेंडेशन, वो किया साइमन कमीशन, ठीक है। और डायआर्की जो है, डायआर्की कब खत्म कर दिया गया प्रोविजनल में, कब खत्म कर दिया 1935 में। अगर आप डायआर्की देखोगे, डायआर्की कहाँ इंट्रोड्यूस कर दिया गया, सेंट्रल में इंट्रोड्यूस कर दिया गया, किसके through, government of India of 1935। इसको अगर ऐसे याद रखोगे ना तो याद रहेगा, ऐसे ही पूछ दिया जाएगा, आप एग्जाम में कंफ्यूज कर जाओगे। देखो, it provided the adoption of dyarchy in the centre, ठीक है, introduce the bicameralism in 6 out of 11 province. आप देखोगे बाइकैमरलिज्म अगर सेंटर में बात करेंगे तो किस एक्ट के थ्रू किया गया, 1919 के थ्रू सेंटर में। और प्रोविजनल में कब किया गया, कब किया गया, 1935। तो आप ध्यान से देखोगे सारे चीज को एक साथ करोगे ना, देखो डायआर्की प्रोविंसेस में 1919 बात करता है और ड-, और बाई कैमरिजन कौन बात करता है, किस पे बात करता है, 1900 सेंटर का बातें करता है। एक जगह प्रोविजनल का बातें कर रहा है 1919 और एक जगह सेंटर का बातें कर रहा है, ठीक है। तो एस्टैब्लिशमेंट ऑफ फेडरल कोर्ट के, और कितने में प्रोविंसेस में बाई कैमरिजन लाया गया, 6 आउट ऑफ द 11, 6 आउट ऑफ द 11, ठीक है।
अबोलिश किया गया, काउंसिल ऑफ इंडिया को अबोलिश कर दिया गया। अब इसके आउटकम्स क्या क्या है, अगर आप आउटकम्स को देखो तो हम देखते हैं आउटकम्स को, ठीक है, क्या क्या आउटकम्स है उसको हम लोग देखते हैं। चलो लेट मी जूम इट, ठीक है, देखो आउटकम्स देखते क्या हुआ। Abolition of dyarchy at the provinces, province में डायर्की और यूनियन में ला दिया गया, यूनियन मतलब सेंटर में ला दिया गया, इसको ध्यान रखो। Bicameral provinces, bicameral provinces 1935 लाया, तो बाईकैमरल सेंटर में कब आया, 1919 में आया, ठीक है। रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट एट प्रोविंसेस की बातें हुई, क्योंकि प्रोविजनल ऑटोनॉमी की बातें हुई है। देखो आप यहाँ आगे आपने पढ़ा है प्रोविजनल ऑटोनॉमी, ठीक है, इसलिए यहाँ पर प्रोविजनल ऑटोनॉमी की बातें हुई, फेडरलिज्म की बातें हुई, ठीक है, जो अभी इंडिया फेडरलिज्म, इंडिया जो federal country, communal representation was extended to women and labour. अब देखो 1935 में जो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन था वो वुमेन और लेबर को भी दे दिया गया। पहले कब हुआ, स्टार्ट कब हुआ, 1909 में स्टार्ट हुआ, मुस्लिम को दे दिया गया। 1919 में क्रिश्चियन हो गए, सिख, सिख हो गए, ठीक है, क्रिश्चियन सिख हो गए, क्रिश्चियन हो गए, एंग्लो इंडियंस हो गए और यूरोपियन हो गए। अब नाइनटीन हंड्रेड, अब नाइनटीन हंड्रेड, 1935 में किस किस को दे दिया गया है, वुमेन और लेबर को। तो ऐसे आप याद रख सकते हो, एक एक टर्म में शॉर्ट फॉर्म में आप याद रख सकते हो, ठीक है। और काउंसिल ऑफ इंडिया को एबोलिश कर दिया गया। रिजर्व बैंक जो है, रिजर्व बैंक और फेडरल कोर्ट और federal and provisional public service commission को स्टैब्लिश किया गया। रिजर्व बैंक जो है 1935 के थ्रू ही आया, फेडरल कोर्ट भी आया, फेडरल और प्रोविजनल सर्विस कमीशन भी आया। देखो फेडरल मतलब UPSC, federal public service commission का मतलब यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, और प्रोविजनल पब्लिक सर्विस कमीशन मतलब हो गया स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन। तो मैंने जो बोला है आपको 1935 से बहुत कुछ लिया गया, तो ये सब चीज़ें लिया गया, इस बात को आप समझो। जैसे 1935 से और क्या लिया गया, आप देखो ये जो लिस्ट है ना, ये लिस्ट वहीं से लिया गया, अभी भी हम लोग फॉलो करते हैं सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और यूनियन लिस्ट। और रेसिडरी पावर किसके पास होता है, सेंटर के पास। तो अभी भी इस चीज़ को फॉलो करते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947 ये क्या बोलता है, ये लास्ट आप समझो। India as a independent and sovereign state अब बन गया गया, इंडिया को डिक्लेयर कर दिया गया। Establish responsible government at the both centre and the provinces, जो प्रोविंसेज है उसको बाद में स्टेट बोल दिया गया, ठीक है, स्टेट है जितने भी स्टेट है इंडिया में, ठीक है, प्रोविंसेज मतलब स्टेट रखोगे तो याद रहेगा। Designated the viceroy India the provisional governor as the constitutional nominal head. देखो इंडिया में जब 1947 जब बना उस समय हमारे पास constitution नहीं था, ठीक है, तो हमें जब तक हम constitution नहीं बना पाए 1950 तक, तब तक हमारे जो, जो नॉमिनल हेड थे, जो अभी प्रेसिडेंट है, वो वायसराय को बना दिया गया था तब तक, ठीक है। चलो अब हम लोग देखते हैं, it assign the dual function constituent and legislative जो भी था टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को ये डुअल फंक्शन करने के लिए दे दिया कि आप ऐसे कर सकते हो। जो डुअल फंक्शन का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली थे वो क्या-क्या कर सकते हैं, वो, वो लेजिस्लेटिव पावर भी कर सकते हैं और constitution भी बनाएंगे, ये उनको दे दिया गया, डुअल फंक्शन दे दिया, क्योंकि अभी उस समय ना इंटरिम गवर्नमेंट बना, बना, ठीक है, वहाँ इलेक्शन तो नहीं हो सकता था ना, अभी देश आज़ाद हुआ है, पहले हमारे पास constitution अपना आ जाएगा, उसके बाद हम लोग आज़ादी की बातें करेंगे, ठीक है। और declare this dominant legislature as the sovereign body, ठीक है, उस समय डिक्लेयर कर दिया गया था। थैंक यू बच्चों, ये आपका कंप्लीट, कंप्लीट रेगुलेटरी एक्ट से लेके 1947 तक का है, ये आप ध्यान से पढ़ो। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, let me comment in the comment section of the YouTube and the Facebook. आप कमेंट करो, कमेंट को डेफिनेटली आपको हम लिंक शेयर करेंगे इसका। जब तक कमेंट नहीं आएगा तब तक मैं इस पीडीएफ को शेयर नहीं करूंगा, तब तक आप इसको स्टॉप करके लिख सकते हो, बार बार सुन सकते हो, डेफिनेटली आपको एक्स्ट्रा एज देगा एग्जामिनेशन में। थैंक यू एवरीवन। ऐसे नेक्स्ट Lecture के साथ मैं कुछ देर में आता हूँ, ठीक है बच्चों। Thank you everyone.